मेरे मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार अक्सर मन की बात विच तो हड़े सवालां दी परमार रहें दी है इस वर मैं सोचया कि कुछ वक्रा कीता जावे मैं तो हानू सवाल करां ता त्यान नाल सुनो मेरे सवाल ओलम्पिक विच इंडुविज्वल गोल्ड जितन वाड़ा पहला पार्ती कौन सी ओलम्पिक दे केड़े खेड विच पहरत ने हुन तक सब तो वद मैडल जितने हन ओलम्पिक विच किस खिडारी ने सब तो वद तमगे जितने हन साथियो तुसी मैनू जवाब पे जो ना पे जो पर माई गव विच ओलम्पिक उते जो कुईज है उस विच सवाल ने जवाब देओगे ता कई सारे इनाम जितने होगे अजहे बहुत सारे सवाल माई गव दे रोड टू टोकियो कुईज विच हन तुसी रोड टू टोकियो कुईज विच पागलो पार्थ ने पहला किमे परफॉर्म कीता है अपनी टोकियो उलम्पिक्स लई हुन की तियारी है इस सब खुद जानिये अते दूजियानों वी दसिये मैं आप सब नू बेंती करना चाओ दा हां के तुसी इस कुईज कॉम्पिटीशन विच जरूर हिस्सा लओ साथियो जदों गल टोकियो उलम्पिक्स दी हो रही होवे तापला मिलखा सिंग जी वरगे लेजेंडरी अथलीट नू कौन पुल सकदा है कुछ दिन पहला ही कोरोना ने उन्हानू साधेतों खो लिया जदों हस्ताल विच सन ता मैंनू उन्हानाल गल करन दा मौका मिल आ सी गल कर दे होए मैं उन्हानू बेंती कीती सी मैं कहा सी के तुसी ताँ 1904 विच टोकियो उलंपिक्स विच पारदी नुमाइंदगी कीती सी इस लई इस वार जदों अपने खिडारी उलंपिक्स लई टोकियो जा रहे हन तद तुसी अपने अथलीट सदा मनोवल बदोना है उन्हानू अपने सुनेहे नाड प्रेरित करना है ओ खेड नू लेके अईने स्मर्पित तते पावुक्सन के बिमारी विच वी उन्हाने तुरंत ही इस देले हामी पर दिती पर बदकिस्मती नाड किस्मत नू कुछ होर मंजूर सी मैंनू आज भी याद है दोहजार चौदा विच ओ सूरत अए सी असी एक नाइट मेराथन दा उदकाटन कीता सी उस समय उन्हाना जो गपशप होई खेड़ा दे बारे विच जो गलबात होई उस तो मैंनू भी बहुत प्रेरणा मिली सी आप सब जान दे हां के मिलका सिंग जी दा पूरा परिवार स्पोर्ट्स नू समर्पित रहा है पारत दा मान वदाउदा रहा है साथियो जदो टैलेंट, डेडिकेशन, डिटर्मीनेशन अते स्पोर्ट्स मैन स्पिरिट इकठे मिल दे हन तद जाके कोई चैंपियन बनदा है अपने देश विचतां बहुते खिडारी, छोटे छोटे शैरां, कस्बयां, पिंडां तो निकड़के ओंदे हन टोकियो जा रहे उलंपिक दल विच भी कई अजे है खिडारी शामल हन जिन्नादा जीवन बहुत प्रेरित करदा है अपने प्रवीन जादव जी दे बारे विच तुसी सुनोगे तां तो हानूवी लगेगा के किन्ने आउखे संगर्षां विचों गुजर दे हुए प्रवीन जी ऐथे पोंचे हन प्रवीन जादव जी महराश्ट्र दे स्तारा जिले दे एक पेंड दे रेनवाले हन ओ आर्चरी दे बहतरीन खिडारी हन उन्ना दे माता पिता मज़दूरी करके परिवार्च लोंदे हन अते हुणोन दा पुत्तर अपना पहला उलम्पिक्स खेड़न टोकियो जा रहा है ए सिर्फ उन्ना दे माता पिता ही नहीं आपना सब दे लेकिन्ने मान दी गल है अजहे ही एक होर खिडारी हन अपनी नेहा गोयल जी नेहा टोकियो जा रहे ही महिला होकी टीम दे मेंबर हन उन्ना दी मान अते पैना साइकल दी फैक्टरी विच कम करके परिवार्दा खर्चा चलोंदे हन नेहा दी तरह ही दीपिका कुमारी जी दा जीवन दा सफर वी उतार चड़ा परिया रहा है दीपिका दे पिता आटो रिक्षा चलोंदे हन अते उन्ना दी मान नर्स हन अते हुण वेखो दीपिका हुण टोकियो ओलंपिक्स विच पारत दे वलों एक मात्र महिला तीरंदाज हन कदे दुनिया दे नंबर एक तीर अंदाज रहे दीपिका दे नाड अपनिया सब दियां शुब कामना महन साथियो जीवन विच असी जित्थे भी पॉँच दे हां जिननी भी उचाई प्राप्त कर दे हां जमीन नाल एक जुडा हमेशा सानु अपनिया जडा नाल जोडी रखदा है संगर्ष दे देना तो बाद मिली सफलता दा अनादवी कुछ होर ही हुंदा है टोकियो जा रहे साड़े खिडारिया ने बचपन विच साधना संसाधना दी हर कमी दा सामना कीता पर उडटे रहे जुटे रहे उत्रप्रदेश दे मुझफर नगर दी प्रियंका गो स्वामी जीदा जीवन वी बहुत सिख्या दिन्दा है प्रियंका दे पिता बस कंड़क्टर हन बचपन विच प्रियंका नू ओ बैग बहुत पसांद सी जो मैडल जितन वाले खिडारिया नू मिलदा है इसे खेच करके उन्हाने पहली वार रेस वाकिंग मुकाबले विच हिस्सा ले आ सी हुण आजो इस दी वड़ी चैंपियन है जैवलें थ्रो विच पाग लेनवाले शिवपाल सिंग जी बनारस दे रेनवाले हन शिवपाल जी दाता पूरा परिवार ही इस खेड नार जुड़या होया है इनना दे पिता चाचा अते प्रा सारे पाला सुटन विच एक्सपर्ट हन परिवार दी अही प्रमप्रा उनना दे ले टोकियो उलम्पिक्स विच काम मौन वाली है टोकियो उलम्पिक लई जा रहे चिराग शेटी अते उना दे पार्टनर साथविक साई राज़ दा होंसला भी प्रेरित करनवाडा है हाल ही विच चिराग दे नाना जी दा कोरोना करके दिहांत हो गया सी साथ विक वी खुद पिछले साल कोरोना पॉजटिव हो गये सान पर इना मुश्किलां दे बाद वी ए दो में मैंज डबल शटल कॉंपिटीशन विच अपना सरबोत्तम देन दी त्यारी विच जुटे हन एक होर खिडारी नाल में तो अड़ी जान पहचान करोना चाहांगा ए हन हरयाना दे पिवानी दे मनीश कौशिक जी मनीश जी खेती किसानी वाड़े परिवारतों ओंदे हन बचपन विच खेतां विच काम कर दे कर दे मनीश नू बॉक्सिंग दा शौक हो गया सी आज ये शौक उना नू टोकियू ले जा रहा है एक होर खिडारी हन सी ए पवानी देवी जी नाम पवानी है आते ए तलबार बाजी विच एक्सपर्ट हन चे नई दे रेनवाले पवानी पहली पार्ती फेंसर हन जिन्ना ने उलम्पिक विच क्वालिफाई कीता है मैं किते पढ़ रहा सी केपवानी जी दी ट्रेनिंग जारी रहे इस दे लई उना दी माने आपने गैने तक गिरवी रख देते सन साथियो अजहेता अन गिंत नाहन पर मन की बात विच मैं अज कुझ ही नामादा जिकर कर पाया हां टोकियो जा रहे हर खिडारी दा अपना संगर्श रहा है वर्यादी मेनत रही है वो सिर्फ आपने लई नहीं ही जा रहे सगों देश दे लई जा रहे हन इन खिडारियाने पारत दा मान वी वदाऊना है अते लोकां दा दिल भी जतना है अते इसे लई मेरे देश वासियो मैं तो हानू भी एक सला देना चाहूंदा हां आपने अन जाने विच वी आपने इन खिडारियान उते दबा नहीं बनाऊना है सगों खुले मन नाड इना दा साथ देना है हर खिडारी दा उत्षाव दोना है सोशल मीडिया होते तुसी हैश्टेग चीर फोर इंडिया देनाड आपने इना खिडारियानों शुब काम नामा दे सकते हो तुसी कुछ होर भी इनोवेटिव करना चाहो ता ओवी जरूर करो जेकर तो हानों कोई अजेहा आइडिया होंदा है जो सारे खिडारियां लई देश नो मिलके करना चाहिदा है ता ओव तुसी मैंनों जरूर पेजना आपन सब मिलके टोकियो जानवाले अपने खिडारियानों सपोर्ट करांगे चियर फॉर इंडिया चियर फॉर इंडिया मेरे प्यारे देश वासियो करोना दे खिलाफ आपना देश वासियां दे लड़ाई जारी है पर इस लड़ाई विच आपना सब रड़ के कई गेर मामूली मुकाम भी हासल कर रहे हां होने कुछ दिन पहला ही साड़े देश ने एक बे मिसाल काम कीता है 21 जून नू वैक्सिन अब्यान दे अगले पड़ादी शुरुआत होई अथे उसे दिन देश ने 86 लग तो वद लोका नू मुफ्त वैक्सिन लगाउन दा रिकॉर्ड भी बना देता अथे ओवी एको दिन विच अइनी वड़ी गिनती विच पारत सरकारवलों मुफ्त वैक्सिनेशन अथे ओवी एक दिन विच सुभाविक है इस दी चर्चा वी खूब होई है साथियो एक साल पहला सब दे सामने सवाल सी कि वैक्सिन कदों आएगी आज असी एक दिन विच लखा लोका नूं मेड इन इंडिया वैक्सिन मुफ्त विच लगा रहे हां अथे यही ता नमे पारत दी ताकत है साथियो वैक्सिन दी सेफटी देश दे हर नागरिक नूं मिले आपान लगा तार यतन कर दे रहना है कई थामाओते वैक्सिन हैजिटेंसी नूं खतम करन लई कई संगठन सिवल सुसाइटी दे लोग अग्गे आए हां अथे सब मिलके बहुत वधिया काम कर रहे हां चलो आपान वी आज एक पेंड विच चाल दे हां अथे उनना लोका नाल गाल कर दे हां वैक्सिन दे बारे विच मदपरदेश दे बैतूल जिले दे डूलारिया पेंड चाल दे हां हलो नमस्कार नमस्ते जी मेरा नाम राजेश हिरावे ग्राम पंचायत डूलारिया पीमपूर बलाग राजेश जी मैं फोन ऐसले ही कीता कि मैं जानना चौधा सी कि इस विड़े तो आड़े पेंड विच हुण करोना दी की स्थिती है सर करोना दी स्थिती ता हुण अजेहा कुझ नहीं है थे हुण लोग बिमार नहीं हन जी पेंड दी जन संख्या किन नहीं है किनने लोग हन पेंड विच पिंडविच चार सो बाट मारदहन ते तिन सो बत्ती महिलावाहन सर अच्छा रजेश जी तुसी वैक्सीन लौा ली है नई सर हाले नहीं लौाई अरे क्यों नहीं लौाई सर जी ऐथे कुछ लोकाने वटसप उते अजेहा पलेखा पा देता के ओ लोक परमदा शिकार हो गए ताकि तो अड़े मन वीच भी डर है जी सर पूरे पिंडवेच अजेहा पलेखा फैला देता सी अरे रे रे एक एड़ी गाल कीती तुसी वेखो रजेश जी मेरा तोहानू भी अते सारे पिंडदे प्रापैनानू यही कहना है के डर है ताक कड देओ अपने पूरे देश वेच इकत्ती क्रोड तों वद लोका ने वैकसीन दा टीका लवा लिया है जी तोहानू पता है ना मैं खुद ने भी दो में डोज लवा लिया हन अरे मेरी माता लग पग सौ साल दे हन उना ने भी दो में डोज लवा लिया हन कदे कदे किसे नू इस नाल बुखार वगएरा हुनदा है पर ओ बहुत मामूली हुनदा है कुझ कांटेनली ही हुनदा है देखो वैकसीन नाल वाणा बहुत खतरनाक हो सकता है जी इस नाल तुसी खुदनों ता खतरे विच पौंदी हो नाल ही नाल परिवार अते पेंडनों भी खतरे विच पा सकते हो अते रजेश जी इसलिए जिनना जल्दी हो सके वैकसीन लगवा लो अते पेंड वेच सार्यानों दसो के पारत सरकार देवलों मुफ्त वैकसिन दिती जा रही है अते अठारा साल तो उपर दे सारे लोकां लई ए मुफ्त वैकसीनेशन है जी जी ता ए तुसी वी लोकां नों पेंड विच दसो अते पेंड विच ए डर्दा महौल दाता कोई कारण ही नहीं है कारण एई सर कुछ लोकां ने अजेही गल्ट अफवा फैला देती जिसते ना लोक बहुत डर गए उधारन वजों जी में उस वैकसीन नों लगवान ना बुखार ना बुखार ना होर बिमारी फैल जाना मतलब आदमी दी मौध हो जाना इत्थों तक दी अफवा फैलाई ओहो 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 देखो आज ताँ एने रेडियो एने टीवी एनिया सारिया खबरा मिल दिया हन अते इसले ही लोकां नों समझाणा बहुत सरल हो जाना है अते वेखो मैं तो आनू दसा पारत दे अनेक पेंड अजहे हन जित्थे सारे लोग वैक्सीन लगवा चुके ने पाव पेंड दे सौ फीसद लोग जिमें मैं तो आनू एक उदार ना देंदा हा कश्मीर वेच बांदी पूरा जिला है इस बांदी पूरा जिले वेच एक व्यावन पेंड दे लोका ने मिलके हंड्रेड परसेंट सौ फीसद वैक्सीन दा टीचा बनाया आते उसनों पूरा भी कर देता आज कश्मीर दे इस पेंड दे अठारा साल तो उपर दे सारे लोग टीका लगवा चुके ने नागा लेंड दे वी तेन पेंडा दे बारे विच मैंनों पता लगया के उथे वी सारे लोका ने हंड्रेड परसेंट सौ फीसद टीका लगवा लया है जी जी राजेश जी तो आनू भी आपने पेंड आपने आडे दो आडे दे पेंडा विच एक गल पहुंचाओनी चाही दिए याथे तुसी वी जी में कहें देओ यह Packard यह बस यह पुँले ताम पुले अखे दा जवाब यही है के तो हांनों खुद नू टीका लगवा के समझे अणा पवे गा सारे नू करोगे ना तुसीं जी सर पका करोगे जी सर जी सर तो हाड़े नड़ गाल करके मैंनों अजिहा लग गया कि मैं खुद भी टीका लगवाऊंगा ते होर लोकान भी इस दे बारे वे चगे दस हूँगा अच्छा पेंडवेच होर भी कोई है जिनना नड़ मैं गाल कर सकता हां जी है सर कौन गाल करेगा हेलो सर नमस्कार नमस्ते जी कौन बोल रहे ने सर मेरा नाम किशोरीलाल दूरवे ताक किशोरीलाल जी हुने राजेश जी नाड़ गाल हो रही सी जी सर अते उता बड़े दुखियों के दासरे सन के वैक्सिन नो लेके लोग वक्ष वक्ष गला कर देने कि तुसी भी अजेहा सुनया है हाँ सुनया तो है सर की सुनया है क्योंकि यह है सर इधर निडे महराष्टर है उधर तो कुछ रिष्टेदारी नाल जुड़े लोग कुछ अफवाफ है लौंदे कि वैक्सिन लगवाण नाल लोग सब मर रहे ने कोई बिमार हो रहा है कि सर लोग का आंदे वेच बहुत परम है सर इसलिए नहीं लवा रहे हन नहीं कहिंदे की ने के होन करोना चलिया गया अजेहा कहिंदे ने करोना नाल कुछ नहीं हुंदा अजेहा कहिंदे ने नई करोना चले आगया नहीं बोल दे सर क्रोना था है बोल दे पर वैक्षीन जो लेंदा है उस नड़ मतलब बिमारी हो रही है सब मर रहेने ए स्थिती दास देने सर हो अच्छा वैक्सीन दे कारण मर रहे ने अपना खेतर आदिवासी खेतर है सर उन्जवी लोग एथे जल्दी डर देने जो पलेक्खा फला देन कारण लोग नहीं लवा रहे सर वैक्सीन वेखो किशुरिदाल जी चीहां सर अपने पेंडवालानु बचाणा है अपने देशवासियानु बचाणा है अते ये कर कोई कहनदा है कि करोना चलिया गया ता इस परम विच ना रहो ये बिमारी अजे ही है ये बहरूपिये वाली है वो रूप बदल दी है नमे नमे रांग रूप करके पहुँच जान दी है अते उस विच बचन लई साठे को दो रास्ते हन एक ता कोरोना लई जो प्रोटोकोल बनाया मास्क पैनना साबन नाल वारवार हाथ तोना दूरी बनाई रखना अते दूजा रास्ता है इस दे नाल नाल वैकसीन दा टी का लोना ओवी एक वधिया सुरख्या का वच है ता उस दी चिंता करो अच्छा किशोरी लाल जी एदसो जदों लोक तो अडे नाल गलां कर दे ने ता तुसी के में समझाऊंदे यो लोका नू तुसी समझाऊंदा काम कर देओ के तुसी भी अफवा विचा जान देओ समझाईए कि ओ लोक ज्यादा हो जान दे सर असी भी डर जान देओ वेखो किशोरी लाल जी मेरी तो अडेनाल गाल होई है आज तुसी मेरे साथी हो तुसी डरना नहीं है अते लोकां दे डरनों भी कड़ना है कड़ोगे जी सर कड़ांगे सर लोकां दे डरनों भी कड़ांगे सर मैं खुद भी लगवाऊंगा वेखो अफ वहां होते बिल्कुल तया ना देो तुसी जान देो अपने विग्यानिया ने किनी मिन्त करके वैक्स करना चाहिए दा है अते ए चूठ फैलाओन वाले लोकानू वार वार समझावना चाहिए कि वेखो पाई ये जहा नहीं हूंदा अइने लोकाने वैक्सीन लुआ ली है कुछ नहीं हूंदा अते अफवाहां तो बहुत बच के रहना चाहिए पेंड़नू भी बिचावना चाह ही है दास देओ मेरा ना दास देओ दसांगे सर अते समझा मागे लोका नूँ अते खुद भी लूआ मागे विखो तो अड़े पूरे पेंड नूँ मेरे वल्लों शुब काम नामा देओ अते सब नूँ कहना के जदों भी अपना नंबर आए वैक्सीन जरूर लगवाण ठीक सर मैं चाहांगा के पेंड़ियां औरता नूँ साड़ियां मातामा पेंडा नूँ इस काम वेच वद तों वद जोड़िये अते सरगर्मी दे नाल उन्हान नू नाल रखिये साथियो कदे न कदे इस दुनिया दे लई केस स्टडी दा विशा बनेगा के पारत दे पिंडा दे लोका ने साड़े बनवासी आदिवासी प्रापैना ने इस कोरोना काल विच केस तरह अपनी सम्रत्था अते सूज बूजदी पहचान करवाई पिंडा दे लोका ने कॉरंटेन सेंटर बनाए स्थानक लोडा नू वेखदे होए कोविड प्रोटोकोल बनाए पिंडा दे लोका ने किसे नू पुखा नहीं सौन देता खेती दा कामवी रुकन नहीं देता नेडे दे शेराविच दोद सबजियां एसाब रोजाना आपन जागरुक रहना वी है आते जागरुक करना वी है पिंडा वेच हर एक व्यक्ति नू वेक्सिन लग जावे यह हर पिंडदा टीचा होना चाहिदा है याद रखो आते मैं तान तो अनूखास तौर थे कहना चौनदा हाँ तूसी एक स्वाल अपने मनवीच पुछो हर कोई सफल होना चौदा है पर फैसला कुन सफलता दा मंतर की है निरंतरता इस लई आपने देश विच हुन मानसून दा सीजन भी आ गया है बदड़ जदों वर्दे हन ता सिर्फ साड़े लई ही नहीं वर्दे सगों बदड़ और वाड़ियां पीडियां लई वी वर्दे हन वर्खादा पाणी जमीन विच जाके इकठावी हुन्दा है जमीन दे पाणी दे पदर नूवी सुदार दा है अते इसलिए मैं जल सुरख्यानू देश सेवादा ही एक रूप मानदा हां तुसी भी विख्या ह होवेगा आपने विच्चों कई लोग इस पन नूँ अपनी जिम्मेदारी मन के लगे रहे हन अज यहे ही एक शक्स हन उत्राखंड दे पाणी गड़वाल दे सचिदा नद पार्ती जी पार्ती जी एक अध्यापक हन अते उन्ना ने अपने कमा नालवी लोकानू बहुत च अर्सदेसन उत्हे अज साल पर पाणी दी पूर्ती हो रही है साथियो पहाडा विच जल सुरख्यादा एकरवाईती तरीका रहा है जिसनों चाल खाल भी केहा जान्दा है पाव पाणी जमा करन लई वड़ा सारा तोवा पुटना इस प्रमप्रा विच पार्ती जी ने कु कोटे वड़े तलाब बनवाए इस नल ना सिर्फ उफ्रेंग खाल दी पहाड़ी हरी परी होई सगों लोकां दी पीन योग पाणी दी समस्या वी दूर हो गई तुसी यह जानके हैरान रह जाओगे के पार्ती जी अजहे ती हजार तों वद तलाब बना चुके हन ती हजार उनना दा एपले दा कारज आजवी जारी है हते अनेक लोकानों प्रेड़ना दे रहा है साथियो इसे तरह यूपी दे बांदा जिले विज अंधाव पेंड़ दे लोकाने वी एक वक्री ही तरह दा उपराला कीता है उनना ने अपने अब्यान नों बहुत ही रोचक नाम द करता है खेत दा पानी खेत विज पेंड़ दा पानी पेंड़ विज इस अब्यान दे तहत पेंड़ दे कई सौ बिग्ये खेतां विज उच्ची उच्ची वट बनाई गई है इस नाल मी दा पानी खेतां विज इकठा होन लगया अते जमीन विज जान लगया हुन ए सब लो पहचानता उन्ना दे पेंडदी दूर दूर तक उंजवी हो रही है। कोई ना कोई जडियां बूटियां वाले गोन ना होन। कीती है कि मैं मन की बात दे सारे स्रोतियां नू कहां कि तुसी वी अपने आले दू आले दियां बनस्पतियां दे बारे विच जानों अते दूजयां नू वी दसो। असल वेच एतसाड़ी सदियां पुराणी विरासत है जिसनू आपना ही संबालना है। इसे दिशा विच मद परदेश दे सतना दे एक साथी हन श्रीमान रामलोटन कुश्वाहा जी उनना ने बहुत ही शलागा यो कम कीता है। रामलोटन जी ने आपने खेत विच एक देशी म्यूजियम बनाया है। इस म्यूजियम विच उनना ने सैंकडे जडियां बूटियां आते बीजयां दा संग्रय कीता। इनन वो दूर दुराडे खेतरां तो इत्थे लेके आये हन। इस तो इलावा वो हर साल कई तरादियां पारती सबजियां भी अगांदे हन। इक फाइदा एवी होवेगा कि स्थानक बनस्पतियां दे मादयम नाल तो हाड़े खेतर दी पहचान वी वदेगी। इसलाई इस वार नैशनल डॉक्टर्स डे होर वी खास हो जानदा है। साथियों, मेडिसिन दी दुनिया दे सब तो सनमानित लोका विचों एक हिपोक्रेट्स ने के हासी। वेरेवर दा आर्ट अफ मेडिसिन इस लवड, दे आल्सो अलव ओफ हिमानिती। पाव जित्थे आर्ट अफ मेडिसिन ली प्रेम होंदा है, उत्थे मनुखता लईवी प्रेम होंदा है। डॉक्टर्स इसे प्रेम दी शक्ती नाड ही साड़ी सेवा कर पौँदे हन। इसलई साड़ा एफ फर्ज है के असी उने ही प्रेम नाड उनना दा तनवाद करिये, उनना दा होंसला वदाईये। उन्ज साड़े देश विच कई लोग अजहेवी हन जो डॉक्टर्स दी मदद लई अग्गे वद के कम कर दे हन। शिरिनगर तों एक अजहे ही उपराले दे बारे विच मैंनू पता लगया। एथे डालचील विच एक बोट एम्बुलेंस सर्विस दी शुरू आत की थी गई। इस सेवा नू शिरिनगर दे तारिक एमद पतलो जी ने शुरू कीता। जो एक हाउस बोट उनर हन। उनना ने खुद भी COVID-19 नार जंग लड़ी है। अते इसे ने उनना नू एम्बुलेंस सर्विस शुरू करन ली प्रेरित कीता। उनना दी इस एम्बुलेंस नार लोका नू जागरुक करन दा अभयान भी चल रहा है। उन लगातार एम्बुलेंस नार अनाॉस्मेंट भी कर रहा हन। कोशिशे ही है के लोक मास्क पैननतों लेके दूजी हर जरूरी साबदानी वरतन। साथियो डॉक्टर्स डे दे नार ही एक जुलाई नू चार्टड अकाउंटेंट्स डे भी मनाया जान्दा है। मैं कुछ साल पहला देश दे चार्टड अकाउंटेंट्स नाल विशव पद्दर्दियां पारती ओडिट फर्म्स दा तोफा मंगया सी। आज मैं उन्ना नू इस दी याद वोना चोंदा हां। मैं सारे चार्टड अकाउंटेंट्स उन्ना दे परिवार दे मेंब्रानू अपनियां शुब काम नामा देंदा हां। मेरे प्यारे देश वासियों, कोरोना दे विरोध पारत दी लडाई दी एक वड़ी खासियत है। इस लडाई विच देश दे हर व्यक्ती ने अपनी पूमी का निबाई है। मैं मन की बात विच अक्सर इस दा जिकर कीता है। पर कुछ लोग का नू शिकायत वी रहन दी है कि उन्ना दे बारे वे चोनी गल नहीं हो पाउंदी है। अनेक लोग चाहे बैंक स्टाफ होवे, टीचर्स होन, छोटे वपारी जा दुकानदार होन, दुकाना विच कम करनवाले लोग होन, रेडी फडी वडे प्रापैन होन, स्क्यूरिटी वाच मैन, जा फिर पोस्ट मैन, आते पोस्ट आफिस दे करमचारी। दरासल ए लिस्ट बहुत ही लंबी है, अते हर किसे ने आपनी पूमी का निभाई है, शासन, प्रशासन विच कि ने ही लोग वखवख पदर उते जुटे रहे हन, साथियो तुसी संभव है कि पारत सरकार विच सकतर रहे गुरु परसाद महापातराजी दा नाम सुने होव अते अपना फर्ज वी निभारे सन, देश विच ऑक्सीजन दा उत्पादन वदे, दूर दुराड़े इलाकियां तक ऑक्सीजन पहुंचे, इस दे लई उन्हाने दिन रात काम कीता, एक पासे कोट कचेरी दा चकर, मीडिया दा प्रेशर, इकठे कई मोर्चयां उते उलड दे रहे, बिमारी दे दौरान उन्हाने काम करना बांध नहीं कीता, मना करन दे बाद वी उस जिद करके ऑक्सीजन उते हुनवालियां वीडियो कॉन्फरेंसां विच वी शामल हो जान दे सन, देश वासियां दी ऐनी चिंता सी उन्हानू, वो हस्तार दे बैड़ोते चौनली इंतजाम विच जुटे रहे, आपां सब दे लई दुखदाई है कि इस कर्मयोगी नूँ भी देश ने गवा देता है, कुरोना ने उन्हानू साड़ेतों खो लेया, अजेहे अन गिंत लोग हान जिना दी चर्चा कदे हो नहीं पाई, अजेहे हर व्यक्तिनू चंगीगाल ए है कि इस विच मेरे तो वद आप सब दा योगदान रहेंदा है, हुने मैं माई गव विच एक पोस्ट विखी, जो चे नई दे थिरू आर गुरु परसाद जी दी है, उन्हान ने जो लिख्या है, वो जान के तो हानू भी चंगा लगेगा, उन्हान ने जदों वी तुसीं तामिल नाडू दे बारे विच गल कर दे हो, ता मेरा इंटरस्ट होर वी वद जानदा है, तुसीं तामिल पाशा आते तामिल संस्कृती दी महानता, तामिल त्योहारां आते तामिल नाडू दे परमुख स्थाना दी चर्चा कीती है, गुरु परसाद यगे लिख दे हन के, मन की बात विच मैं तामिल नाडू दे लोकादियां प्राप्तियां दे बारे विच वी कई वार दस्या है, तिरुकृरल दे प्रती तोहडे प्यार, अते तिरुवलूवर जी दे प्रती तोहडे आदर दातां कहना ही की है, इसलिए मैं मन की बात तुसी जो कुछ वी तमिल नाडू दे बारे विच बोलया है उस सब नू संकलत करके एक e-book त्यार कीती है कि तुसी इस e-book नू लेके कुछ बोलोगे और इस नू नमो एप उते वी रिलीज करोगे तनवाद यह मैं गुरू परसाद जी दा पतर तोड़े समने पढ़ रहा सी गुरू परसाद जी तो हाड़ी ये पोस्ट पढ़के बहुत अनाद आया हुण तुसी अपनी e-book विच एक होर पेज जोड देओ नान तमिल कला चाराकतिन पेरिये अभिमानी नान उलगतले पलमाया तमिल मोलियन पेरिये अभिमानी उचारन दा दोश जरूर होवेगा पर मेरी कोशिश अते मेरा प्रेम कदेवी काट नहीं होवेगा जो तामिल पाशी नहीं हन उन्हानों में दसना चाउंदा हाँ गुरू परसाद जी नुमें क्या है मैं तामिल संस्कृती दा बहुत वड़ा प्रशन सक हाँ साथियो हर हिंदोस तानी ενो संसार दी सब तो पुरातन पाशा साधे देश दी है इस दा गुनगान करना ही चाईदा है उस उते मान मैसूस करना चाईदा है मैं वी तामिल नू लेके बहुत मान करदा हाँ गुरू परसाद जी तो हाड़ी ये कोशिश मेरे लिए नमी दृष्टी देन वाली है क्योंकि मैं मन की बात करदा हां ता सहज सरल तरीके नाड़ अपनी गल रखदा हां मैं नू नहीं पता सी कि इस दा एवी एक एलिमेंट सी तुसी जो दो पुराणिया सारिया गलानों इक काम नामा मेरे प्यारे देशवासियो आज आपा कोरोना दियां मुश्किलां अते साबदानियां उते गल कीती देश अते देशवासियां दियां कई प्राप्तियां उते वी चर्चा कीती हुने को होर वड़ा मौका भी साड़े सामने है 15 अगस्त भी ओन वाला है आजादी जंग देशली मर्न वाल्यां दी कथा है। आजादी दे बाद दे इस समय नू आपां देशली ज्योन वाल्यां दी कथा बनोना है। साड़ा मंत्र हुना चाईदा है इंडिया फॉस्ट। साड़े हर फैसले हर निर्ने दा अदार हुना चाईदा है इंडिया फॉस्ट। साथियो अम्रित महोत सब विच देश ने कई सामूहिक टीचे वी तै कीते हन जिमें आपने सुतंतरता सैनानियानू याद कर दे होए उनना जुड़े इतिहास नू मुड़ सुर्जीत करना है तो हनू याद होवेगा के मन की बात विच मैं नौजवान नू सुतंतरता संगराम होते इतिहास लिखन खोज करन इस दी अपील कीती सी मकसद एही सी के नौजवान प्रतिबामा अगे ओन नौजवान सोच नौजवान विचार सामने ओन नौजवान कलम नमी उरजादे नार लिखाई करे मैंनू एवेख के बहुत चंगा लगया के बहुत ही काट समय विच टाई हजारतो वद नौजवान इस कामनू करन लई अगे आये हन। सदी दी आजादी दी जांगनों लोकां दे सामने रखन दा मोर्चा संबाड़या है। एना सारे लोकां ने माई गाव उते इस दा पूरा वेरवा पे जया है। ए लोक हिंदी, इंगलिश, तामिल, कनड़ा, बांगला, तेलगु, मराठी, मल्यालम, गुजराती अज़ाइ आदिवासी सुतंतरता सैनानिया उते किताब लिख रहा है। एक चंगी शुरुआत है। अग्ये वदो आपने नमे नमे उप्राल्या नाल देश नू एंज ही रफ्तार देंदे रहो इनना शुब काम नामा दे नाल बहुत बहुत तन्वाद।